चलिए आज बनाते हैं मेरा favourite kadai paneer. I am sure आपका भी होगा। और इसे हम बिल्कुल फ्रेश मसालों से बनाएँगे और बनाएँगे इसे बिल्कुल ढाबा स्टाइल। तो चलिए बिना देर किए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर ले लिया है पनीर और पनीर में मैं डाल रही हूँ एक चौथाई छोटा चम्मच नमक और एक चौथाई छोटा चम्मच ही इसमें हल्दी का पाउडर डाल रही हूँ। इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे और साइड में रख देंगे। बिल्कुल फ्रेश कढ़ाई पनीर मसाला बनाएँगे तो यहाँ मैंने आधा छोटा चम्मच खड़ा धनिया लिया है, आधा छोटा चम्मच मैंने लिया है सौंफ, दो छोटी इलायची ली है मैंने, दो लौंग ली है, तीन से चार काली मिर्चियाँ हैं, आधा छोटा चम्मच ज़ीरा है और एक छोटा टुकड़ा दालचीनी का है। पहले इसे एक पैन में अच्छी तरह से तीन से चार मिनट कम आंच में भून लेंगे। उसके बाद इसे एक प्लेट में निकाल के ठंडा कर लीजिएगा और पाउडर बना के रख लीजिएगा। एक पैन में एक चम्मच के करीब ऑयल को हम गर्म कर लेंगे और यहाँ मैंने प्याज और शिमला मिर्च चौकोर टुकड़ों में काट के रखी हुई है और अब हमें इसे बिल्कुल हल्का सा फ्राई करना है तो इसे पैन में डाल देंगे और चलाते हुए दो से तीन मिनट इसे हम फ्राई कर लेंगे। बस इतना ही करना है कि इसका हल्का सा कलर चेंज हो जाए। उसके बाद प्लेट में अलग निकाल के रख लीजिएगा। उसी पैन में एक चम्मच ऑयल वापस से गर्म करिएगा और अब बारी है पनीर को फ्राई करने की, तो चलाते हुए बिल्कुल इसको हल्का सा कलर चेंज हो जाने तक फ्राई कर लेंगे। और अब एक बाउल में एक कप के करीब पानी ले लीजिएगा और उसके बाद इस पनीर को इसमें डाल दीजिएगा ताकि पनीर सॉफ्ट रहे। और अब तैयारी करनी है हमें इसकी ग्रेवी की, तो एक चम्मच के करीब पैन में ऑयल गर्म करेंगे और यहाँ मैंने एक मीडियम साइज़ का प्याज लिया था जिसे चॉप करके रख लिया है, आठ से दस लहसुन की कलियाँ हैं, एक इंच अदरक का टुकड़ा है और एक बड़े साइज़ का टमाटर है जिसे काट लिया है। और सबसे पहले पैन में हम प्याज डाल देंगे, साथ ही में लहसुन और अदरक भी डाल देंगे। दो से तीन मिनट इसे चलाते हुए भून लेंगे। और जब ये हल्का सा भुन जाएगा तो इसमें अब हम डाल देंगे टमाटर को और टमाटर को भी थोड़ा सा हम चला लेंगे। आंच को कम कर दीजिएगा और इसे ढक के करीब 10 मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ देंगे। हो जाएगा तो इसका मिक्सी में बिल्कुल बारीक पेस्ट बना के हमें रख लेना है। और अब एक पैन में तीन टेबल स्पून मैंने ऑयल ले लिया है और इसे मैंने छौंका है जीरे और तेज़पत्ता से। जीरे का कलर जैसे ही चेंज हो जाएगा, एक चम्मच मैंने यहाँ कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर लिया है, तेल में डाल लिया है। उसके बाद तुरंत ही हमें ये जो पेस्ट हमने पीस के रखा है वो डाल देंगे। और एक बार चला लेने के बाद इसे हमें कम से कम पाँच से सात मिनट कम आंच में भूनना है ताकि ये बिल्कुल अच्छी तरह से भून जाए। बारी है सूखे मसालों की, तो जो कढ़ाई पनीर मसाला हमने बना के रखा था उसका पाउडर है, एक छोटा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर है, आधा छोटा चम्मच धनिया पाउडर है, एक चौथाई छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और एक छोटा चम्मच नमक है। और इन मसालों को अब हम इसमें डाल देंगे, अच्छे से चला लेंगे हम इसे। और चला लेने के बाद इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा पानी ताकि मसाला अच्छी तरह से भुन जाए। एक बार चला लेने के बाद इसे हम ढाँक देंगे।
आग के 10 से 15 मिनट मसाले को भुनने के लिए छोड़ देंगे। और देखिए 15 मिनट के बाद मसाला बिल्कुल अच्छी तरह से भुन गया है। तो अब इसमें हम डाल देंगे शिमला मिर्च और प्याज, एक बार चला लेंगे। उसके बाद बारी आ जाएगी इसमें पनीर के डालने की। तो पानी सहित आप इसमें पनीर डाल दीजिएगा। वापस से चला लेंगे और ढाँक के करीब पाँच मिनट के करीब और इसे पका लेंगे। पाँच मिनट के बाद लगभग तैयार है हमारा कढ़ाई पनीर। डाल देंगे इसमें हरा धनिया एक छोटा चम्मच के करीब, कसूरी मेथी हाथ से क्रश करके डालेंगे, दो से तीन चम्मच के करीब घर की जमी हुई मलाई डाल देंगे। अच्छे से चला लेंगे और बिल्कुल तैयार हो गया है हमारा ढाबा स्टाइल कढ़ाई पनीर। तो फ्रेंड्स, इसे घर में एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। मैं मिलूँगी आपको अपनी अगली डिश के साथ, तब तक के लिए आप अपना बहुत ख्याल रखिएगा।